Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। मैं फिर से हाजिर हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। आजकल बहुत ही ट्रेंड में है कि ब्रेड दूध की रेसिपी बनाई जाए, तो सोचा मैंने कि क्यों ना मैं भी एक रेसिपी ट्राई ही कर लूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है और पर्सनली ये मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मुझे ब्रेड दूध खाना भी बहुत पसंद है। तो इसके लिए हमने लिया है ब्रेड, दूध, नारियल का बुरादा, बादाम की कतरन, colourful sugar ball, chocolate sauce, पिसी हुई चीनी, देसी घी। घी की जगह पर आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन व्हाइट ब्रेड की जगह पर आप ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। ब्राउन ब्रेड इस रेसिपी को बनाते वक्त बिल्कुल टूट जाएगी। दूध में हम डाल देंगे चीनी का पाउडर, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। दूध को हमने मीठा कर दिया है। अब हम लगाते हैं ब्रेड के ऊपर घी, और घी कितना लगाना है ये तो आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको कितना घी लगाकर इसको खाना है। तो मैं कुछ एक्स्ट्रा ही इस पर लगाने वाली हूँ, और आप चाहे तो इसके ऊपर बटर भी लगा सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। इसी तरह से हम तीन ब्रेड पर घी लगा लेंगे। तीन से या आप दो से भी बना सकते हो, तो मैं तीन से बनाने वाली हूँ। तो इस तरह से हम इसके ऊपर अच्छे से घी लगा देंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनने वाली है, तो प्लीज़ आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना और प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर शेयर करना। ब्रेड के ऊपर घी हमने अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब इसे हम सेकने वाले हैं, तो इसके लिए हमने पैन को गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे हम दोनों साइड से टर्न करके अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को एक लाइक जरूर कर दे, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जरूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे न्यू वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। ये देख सकते हो आप, इस तरह से अच्छे से सिक चुका है। अब इसमें डालेंगे हम दूध, जिसमें हमने चीनी मिलाकर रखा है। एक कप हमने दूध लिया था, इसका आधा दूध हम इसके अंदर डालेंगे, लेकिन दूध हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। ये देख सकते हो आप, इसने पूरा दूध एब्जॉर्ब कर लिया है। हाफ कप दूध हमने हटा लिया है। ये अच्छे से सिक चुका था। इसके ऊपर हम अब डेकोरेशन कर देंगे। तो डाला है हमने डेसिग्रेटेड कोकोनट या नारियल का बुरादा और बादाम की कतरन। उसके ऊपर डालेंगे चॉकलेट सॉस और अब डाल देंगे ये कलरफुल बॉल्स, जिससे कि ये बहुत ही ब्यूटीफुल दिखेगा। तो ये देखिए बनकर तैयार है ब्रेड दूध की रेसिपी। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। Thank you.